गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज फिर class 6 के बच्चों के लिए इतिहास। हम लोगों ने जो पहला चैप्टर था इतिहास और उसका परिचय, वो समाप्त हो गया, यानी कि वो, वो लेसन जो था वो ख़त्म हो गया। उसके बारे में कुछ संक्षिप्त हम विवरण यहाँ पे दे रहे हैं, आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा, उसको समझिए। इतिहास पूर्व की घटनाओं का एक व्यवस्थित घटना चक्र है। इतिहास क्या है? एक पूर्व की घटनाओं का एक व्यवस्थित घटना चक्र है। इतिहास क्या है? इतिहास पूर्व की घटनाओं का एक व्यवस्थित घटना चक्र है। ठीक है, वहां देख रहे होगे आप, उसको नोट कर लोगे। प्रागैतिहासिक काल मानव के विकास का वह काल है जब वह लिखना पढ़ना नहीं जानता था। प्रागैतिहासिक काल कौन सा काल है? जब वह लिखना पढ़ना नहीं जानता था मानव। ठीक है, प्रागैतिहासिक काल मानव के विकास का वह काल है जब वह लिखना व पढ़ना नहीं जानता था। समझ गए आप लोग? इतिहास क्या है? इतिहास पूर्व की घटनाओं का एक व्यवस्थित घटना चक्र है। दूसरा, प्रागैतिहासिक काल मानव के विकास का वह काल है जब वह लिखना पढ़ना नहीं जानता था। ठीक है, नंबर थ्री पर आते हैं। पुरातात्विक व साहित्यिक स्रोत इतिहास के दो प्रमुख स्रोत हैं, पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत। यानी कि पुरातात्विक, जब तक हम किसी प्राचीन चीज को हम जानेंगे समझेंगे नहीं, तब तक हमको उसका इतिहास के बारे में पता नहीं चलेगा। उसके साहित्य को नहीं जानेंगे तो हमको इतिहास के बारे में कुछ भी नहीं पता चलेगा। तो इसलिए पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत इतिहास के दो प्रमुख स्रोत हैं। कौन कौन सा, कौन कौन सा दो प्रमुख स्रोत है? पुरातात्विक व साहित्यिक स्रोत इतिहास के दो प्रमुख स्रोत हैं। ठीक है, जीवाश्म अवशेष, जीवाश्म अवशेष आप लोगों को बताया था। जीवाश्म यानी कि किसी भी जी, जीव का <clears throat> अवशेष, यानी कि उसका जो कंकाल हो गया या कुछ भी हो गया, यानी उसको बोला जाता है अवशेष, जीवाश्म <clears throat> किसी भी जीव का। ठीक है, कब्रें, औजार और उपकरण, सिक्के, स्मारक, बर्तन और शिलालेख पुरातात्विक स्रोतों के कुछ उदाहरण हैं। यानी कि पुरातात्विक के स्रोत के क्या-क्या उदाहरण हैं? तो जीवाश्म, अवशेष, कब्र, औजार, उपकरण इत्यादि। ये किसके उदाहरण हैं? पुरातात्विक स्रोतों के। क्योंकि इतिहास को जानने के लिए ये जो स्रोत है इसको जानना बहुत जरूरी है। ठीक है, साहित्यिक स्रोत दो प्रकार के होते हैं, धार्मिक व लौकिक।
साहित्यिक स्रोत कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, धार्मिक व लौकिक। आप लोगों ने पढ़ा है। इतिहास में ईसा पूर्व एवं ईसवी समय रेखा का निर्धारण करती है। इतिहास में ईसा पूर्व एवं ईसवी समय रेखा का निर्धारण करती है। क्या करती है? समय का निर्धारण करती है। कौन करती है? इतिहास में ईसा पूर्व ईसा पूर्व जो है वो ईसवी समय रेखा का निर्धारण करती है। प्रत्येक क्षेत्र का इतिहास व संस्कृति वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियों से प्रभावित होते हैं। प्रत्येक क्षेत्र का इतिहास व संस्कृति वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियों से प्रभावित होते हैं। ये तुम्हारा शॉर्ट में पूरा सार हो गया हिस्ट्री का जो मैंने पढ़ाया, इतिहास एक परिचय, ठीक है। और यहाँ कुछ बहुकल्पीय प्रश्न दिए जा रहे हैं, ठीक है। आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, चारों में जो सही होगा उसमें आपको टिक लगाना है, ठीक है। यात्रा वृत्तांत, यात्रा वृत्तांत भाग होते हैं किसका? धार्मिक साहित्य, लौकिक साहित्य, बाल साहित्य या इनमें से कोई नहीं। यात्रा वृत्तांत किसका भाग है? धार्मिक साहित्य का कि लौकिक साहित्य का कि बाल साहित्य का? आप लोगों ने पढ़ा होगा यात्रा वृत्तांत <clears throat> किसका है? यात्रा वृत्तांत भाग होते हैं धार्मिक साहित्य के कि लौकिक साहित्य के, ठीक है, कि इनमें से कोई भी नहीं हो सकता है, ठीक है। किस ऐतिहासिक काल के लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है? अभी आप लोगों ने सार में पढ़ा था। किस ऐतिहासिक काल के लिखित साक्ष्य नहीं है? तो प्रागैतिहासिक काल, क्योंकि उस समय मनुष्य लिखना पढ़ना नहीं जानता था, ठीक है। किस धर्म की धार्मिक पुस्तकों में प्राकृत भाषा का प्रयोग होता था? किस धर्म के, किस धर्म के धार्मिक पुस्तकों में प्राकृत भाषा का प्रयोग होता था? तो जैन धर्म होगा इसमें, ठीक है। अभिज्ञान शाकुंतलम के रचयिता कौन है? शाकुंतलम इसके पहले पढ़ा था, यानी कि कालिदास, तो कालिदास सही होगा, ठीक है। जीवाश्म पाए जाते हैं फूलों में, चट्टानों में, पानी में, आकाश में। जीवाश्म कहाँ पाए जाते हैं? चट्टानों में। सिक्कों में राजा समुद्रगुप्त को किस वाद्य यंत्र के साथ दिखाया गया है? सिक्कों में <clears throat> राजा को जो दिखाया गया है, किस वाद्य यंत्र के साथ दिखाया गया है? सितार, तबला, तानपुरा, वीणा। तो वीणा के साथ दिखाया गया है, ठीक है? किसके साथ दिखाया गया है? वीणा के साथ। तो आप लोगों ने इसको इसको बना ले मतलब हम समझा दिए, इसको बना लीजिएगा आप लोग। अब दूसरा है आपका लघु उत्तरीय प्रश्न। लघु उत्तरीय प्रश्न। लघु उत्तरीय प्रश्न। लघु उत्तरीय प्रश्न में आपका है लघु उत्तरीय यानी कि संक्षेप में जो उत्तर देना रहता है उसको लघु उत्तरीय बोलते हैं, ठीक है। इतिहास क्या है? इतिहास क्या है? अभी आप लोगों ने सार में पढ़ा, इतिहास पूर्व की घटनाओं का व्यवस्थित घटना चक्र है, ठीक है। इतिहास क्या है? प्रागैतिहासिक क्या है? <clears throat> प्रागैतिहासिक क्या है? तो प्रागैतिहासिक एक काल है जिसमें मनुष्य पढ़ना लिखना नहीं जानता था, ठीक है। इतिहास के दो मुख्य स्रोत के नाम बताइए। तो इतिहास के दो मुख्य स्रोत कौन कौन से हैं? अभी आप लोगों ने जाना। इतिहास के जो मुख्य स्रोत पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत है, ठीक है। पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत है। इतिहास के घटना चक्र को लिखने वाले व्यक्तियों को क्या कहते हैं? इतिहास के घटना चक्र को लिखने वाले व्यक्तियों को क्या कहते हैं? तो इतिहासकार कहते हैं। शिलालेख क्या है? मैंने पहले भी बताया था, शिलालेख पत्थरों पर लिखा गया लेख को शिलालेख कहते हैं, ठीक है। इतिहास के स्रोत के रूप में सिक्कों का क्या महत्व है? बोलो। इतिहास के स्रोत के रूप में सिक्कों का क्या महत्व है? क्योंकि ये किसी राज्य की आर्थिक स्थिति से संबंधित विभिन्न संकेत प्रदान करते हैं। क्या करते हैं? किसी देश की या राज्य की आर्थिक स्थिति से संबंधित विभिन्न संकेत प्रदान करती है, ठीक है। ये आपका हो गया लघु उत्तरीय प्रश्न। ये स्कूल में होगा, इसको हम स्कूल में करेंगे। जब भी हम लोग का स्कूल खुलेगा हम ये आपका जो है विस्तृत उत्तरीय प्रश्न यानी कि जिसको हमको ये लिखना है उसको हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। अब आता है आपका यहाँ विविध प्रश्न, निम्नलिखित के जोड़े बनाइए, ठीक है। रामायण, इसमें से क्या होगा? धार्मिक स्रोत, लौकिक स्रोत, अशोक, क्या होगा? समुद्रगुप्त, जीवाश्म, अर्थशास्त्र, आदेश पत्र, ये सब क्या है? देखो, जैसे जीवाश्म, एक बता दे रहे हैं, जीवाश्म में क्या होगा? पौधों और जानवरों के अवशेष, पौधे और जानवरों के अवशेष, ठीक है? तो उसी तरीका से देख लो, इसको बना लेना। और फिर अब यहाँ आइए, ये है आपका रिक्त स्थान भरिए, खाली स्थान भरे, खाली स्थान भरे। इतिहास पूर्व की घटनाओं का एक व्यवस्थित घटना चक्र है, यहाँ व्यवस्थित भरा जाएगा। पुराण एक धार्मिक साहित्य है, एकदम आसान है, पुराण एक धार्मिक साहित्य है, ठीक है, इसको आप लोग भर लीजिएगा, ठीक है। तो ये ये चैप्टर आप लोग का खत्म हो गया। नेक्स्ट डे हम लोग पढ़ेंगे, यानी कि अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्राचीनतम समाज। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्राचीनतम समाज, ठीक है। <clears throat> आज बस इतना ही।